इस वक्त मेरे साथ बीजेपी के वरिष्ठ नेता संजय पासवान जी हैं, जो केंद्र में मंत्री रह चुके हैं, सांसद रह चुके हैं और फिलहाल बिहार विधान परिषद के सदस्य हैं। इस पूरे राजनीतिक घटनाक्रम को कैसे देखते
आज इस देश में कई राज्यों में सरकारें जो बदली है, आपने देखा होगा, हेलीकॉप्टर करना पड़ता है, चार्टर प्लेन करना पड़ता है, मतलब मैंने कहा रिसोर्ट बड़ा बड़ा करना पड़ता है, बड़े कैश के खिलाफ वाला होते हैं, लेकिन बिहार में ऐसा कुछ नहीं होता है। वो नीतीश जी या तो हमको छोड़ते होते हैं या फिर हमारे यहाँ आते होते हैं। हमारे यहाँ बहुत आराम से कंफर्टेबली, रात में हमारे साथ, कल उनके साथ, रात में उनके साथ, सवेरे हमारे साथ। तो नीतीश जी की ये विशेषता है। हम ये मानते हैं कि बिहार ने बहुत दिनों बाद एक ऐसा नेता पैदा किया है जिनके बदलाव को, उनके जिनके व्यक्तिगत बदलाव को जन बदलाव लोग बना देता है। ये बड़ी बात है।
हैं? अमित शाह ने कहा कि दरवाजे बंद हो गए हैं, नीतीश कुमार ने कहा कि नहीं जाएंगे। तो आप क्या देखते हैं कि क्या मजबूरी आपको आन पड़ी बीजेपी को कि वापस से नीतीश का साथ जरूरी हो गया?
देखिए, मजबूरी की बात नहीं है, इसको इस ढंग से आप ले हैं कि दरवाजे बंद कर दिए गए थे लेकिन कुंडी खुला हुआ था, इसलिए मैं मानता हूं कि कुंडी खुला हुआ था और उसके लिए गुंजाइश दोनों साइड में रहती है। कुल मिला के चुनाव नज़दीक हम लोग का है और आप देख लें कि चुनाव आने वाला जो लोकसभा चुनाव है उसमें जीत हम लोग की गारंटी है। तब भी हम चाहते हैं कि साहब हमारे जितने इस गठबंधन के जितने सहयोगी बढ़ सकें, हमारी कीमत पे ही वो बढ़ सके तो बढ़ना चाहिए।
आपने कहा कि कुंडी खुली हुई थी, तो इस बार कुंडी खुली हुई थी, दरवाज़ा बंद नहीं था, तो उसको किसने धक्का दिया होगा?
नीतीश बाबू को हम बीजेपी के लोगों ने अप्रोच किया है। हम सब स्टेट से हमने कहा अपने नेताओं को कि अप्रोच करना चाहिए और नीतीश बाबू को अपने पास में लाना चाहिए, चाहे भले ही हम लोग कुछ कम सीट लड़ें बीजेपी बिहार में लोकसभा की, लेकिन नीतीश बाबू को लाना लाने का प्रयास करना चाहिए। नीतीश बाबू का नेचुरल अलायंस यही है।
आपके बयान थे कि नीतीश कुमार का जो चेहरा है वो पुराने नेता हो गए हैं, ऊब गए हैं।
हमारा लाइन बिल्कुल अलग रहा है। हम ये मानते हैं कि नीतीश जी इतने कॉम्पिटेंट हैं, नीतीश जी की सेवा जो है, मतलब और रेल में मंत्री थे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया में, तो नीतीश जी को हम सब लोग मानते हैं कि नीतीश जी की क्वालिटी जो है वो नेशनल लेवल का है।
आप नर्म हो रहे हैं सरकार बनने के बाद।
नेशनल लेवल का है, नेशनल लेवल का उनका ये रहा है। नहीं, मैं मुझे जब पार्टी के नेताओं ने आज से चार साल पहले कहा तभी मैं <laughs> नर्म हो गया था, इसलिए मैं हमारा ये बात नहीं है। इसलिए हमें भी लगता है, हम ये मानते हैं अब कि जो जो फिजिक्स केमिस्ट्री बैठती है ज़मीन पे हम लोग की, वह बिल्कुल मेल खाता हुआ है और लगता है एक स्वाभाविक एक गठबंधन लगता है बीजेपी और जेडीयू का। इस हम ये मानते हैं। अगर पहले मान लीजिए हमारी समझदारी में कोई दोष रहा होगा, अब ये मैं मानता हूँ कि निश्चित तौर से वह दोष से मैं मुक्त हो गया हूँ।
नीतीश कुमार को सोशल मीडिया से लेकर ग्राउंड पर लोग पलटू मार कह रहे हैं कि अब पलटी मार जाते हैं। इस बार आपको क्या भरोसा है कि वो 2024 के बाद महागठबंधन में नहीं चले जाएंगे?
पलटुमार बहुत एक्सट्रीम वर्ड हो गया उनके लिए, लेकिन जो दीवार पे लिखी इबारतें हैं उसको पढ़ लेना, उसको समझ लेना, ये बड़ी बात है। साल भर में तो अपने गठबंधन में या आरजेडी के लोगों ने जो इनका, इनको सबक सिखाया और इनको लगा था कि कुछ बदलाव बदलाव हो गया है जब सेकेंड पीढ़ी लालू प्रसाद जी की आई है, लेकिन साल भर इनका मोह भंग हो गया जो दिखाई पड़ने लगा था। तो हमें लगता है कि नीतीश जी भी उब, उब, उब के अकुलाहट में हमारे साथ आ गए हैं और उनका जो इमेज था उस इमेज में कहीं ना कहीं डेंट हो रहा था।
नीतीश कुमार और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की केमिस्ट्री देखें तो जब वो 2014 में चेहरा बने तो वो पीछे हट गए नीतीश कुमार, उसके बाद फिर गठबंधन तोड़ दिया, फिर जब डिनर हुआ तो उसमें से वो बाहर आ गए। गुजरात से जब राहत भेजी गई बाढ़ के लिए तो उन्होंने रिजेक्ट कर दिया। तो आप जिस केमिस्ट्री की बात कर रहे हैं वो पिछले 10 साल में कहीं दिखाई तो देती नहीं है।
नरेंद्र मोदी के आसपास इस देश में कोई लीडर अगर है तो कोई और नहीं है, नीतीश जी हमारे साथ रहे हों या हमारे, हमारे खिलाफ रहे हों, नीतीश जी निश्चित तौर से नरेंद्र मोदी के आसपास के नेता हैं, निश्चित तौर से हैं ये। और मुझे इस बात का गर्व भी है, हमारे पार्टी में भले ना हो लेकिन वो बिहार के हैं, बड़े सुलझे हुए नेता हैं। इससे नीतीश जी चाणक्य भी हैं, चंद्रगुप्त भी हैं, इसमें कोई शक नहीं है। देखिए, बिना किसी स्ट्रांग संगठन के इतने दिनों किसी पॉलिटिकल वोलेटाइल स्टेट में अपने लीडरशिप को जमाए रखना बहुत बड़ी बात है।
राजद के लोग कह रहे हैं कि बीजेपी आने वाले समय में जेडीयू को ख़त्म कर देगी।
ये मैं नहीं मानता, बीजेपी किसी को ख़त्म नहीं करती है, भाजपा, भाजपा ख़त्म नहीं करती, भाजपा बल्कि ख़त्म होते हुए जीवों को जिंदा कर देती है, इसलिए ये मैं नहीं मानता हूँ। नीतीश जी को आरजेडी ख़त्म कर देता।
40 लोकसभा की सीटें हैं, अभी चुनाव होने हैं, तो क्या लगता है कि अगर नीतीश कुमार नहीं होते तो क्या स्थिति होती और अब क्या स्थिति होगी, क्या परिवर्तन देखते हैं?
देखिए, नीतीश कुमार ने होते तीस सीट जीतते हम लोग निश्चित तौर से, और आ गए हैं तो चालीस सीट भी जीत सकते हैं हम लोग।
लेकिन जदयू के साथ आने से छोटी पार्टियां असहज भी हैं, कैसे सीटों का बंटवारा होगा?
बंटवारा कर लेंगे हम, हमारे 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 पास जो चाणक्य हैं अमित शाह जी, वो सब कर लेंगे, अमित शाह जी कर लेंगे, और कुछ उसमें सेक्रीफाइस करना पड़े तो बीजेपी ही करेगी सेक्रीफाइस। लेकिन जितनी सीटिंग एमपीज हैं जदयू के, उतना तो उनको मिलना ही चाहिए, मिलेगा ही। बाकी में देख लेंगे हम सब लोग, बाकी में थोड़ा बहुत नुकसान हम ही लोग का है, भाजपा के लोगों का, लेकिन हाँ बिल्कुल बिल्कुल, वो, वो, वो थोड़ा बहुत हम ही लोग का होगा।
आप कह रहे हैं कि भाजपा नुकसान उठाने के लिए तैयार है अगर ऐसे,
लेकिन हम चाहेंगे कि एलाइज जो है, एक जो सोशल वर्ग है, चाहे वो मांझी जी का वर्ग है, चिराग जी का वर्ग है, वो उपेंद्र कुशवाहा जी का वर्ग है, इन सब को जो वर्ग है एक बड़ा स्ट्रांग है और बिल्कुल ये नया एस्पायरेशन ग्रुप है ये सब, इनको हम सब चाहेंगे अकोमोडेट करना।
और बिहार में बीजेपी फ्रंट सीट पे कब आएगी, फ्रंट व्हील कब पकड़ेगी?
नीतीश जी सीएम है तो फ्रंट पे हम लोग हैं। देखिए देखिए अभी हम लोग प्राथमिकता निश्चित तौर से चौबीस है, चौबीस में चालीस का चालीस सीट जीते हम सब लोग ये प्रयास कर रहे हैं और पच्चीस में चुनाव होने वाला हम लोग का है, पच्चीस में चुनाव होगा हम लोग का तो उसमें देखा जाएगा। मगर अभी प्रायोरिटी उस मामले में बहुत ही हमारे लोग जो हैं उनकी स्ट्रेटजी एकदम होता है ना, पॉइंट टू पॉइंट होता है, first stage, second stage, third stage. अभी हम लोग का फर्स्ट स्टेज है कि कैसे <clears throat> डेवलपमेंट को पुनः पटरी पर वापस लाया जाए।
कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने जातीय सर्वे को, जातियों को लेकर हर चुनावी मंच से मुद्दा बनाया। क्या अब आपको लगता है कि अब नीतीश कुमार के साथ आने से आप लोग ज़्यादा अच्छे से टैकल कर पाएंगे?
देखिए, नीतीश जी को एक अनुभव तो है जाति का समाजशास्त्र, the sociology of caste, Nitish ji की समझदारी बहुत ज़्यादा उसमें। नीतीश जी you understand more. हम लोग चूंकि हिंदू की राजनीति करते रहे हैं, जातियों का समुच्चय है, उस हिंदू में हम लोग बाकी इतर हिंदू के अलावा जो कुछ को जोड़ने का प्रयास करें, लेकिन मूलतः जो हिंदू की राजनीति करते हैं हम लोग हैं। लेकिन हमें लगता है कि जब हम सब लोग नीतीश जी सरीखे लोगों को, उपेंद्र कुशवाहा जी सरीखे लोगों को जोड़ते हैं, तो जोड़ने के बाद ऐसा लगता है कि सब कहीं ना कहीं जो सोशोलॉजी ऑफ कास्ट है उसको भी समझने का हम प्रयास करते हैं।
तेजस्वी यादव कह रहे हैं कि अभी खेला होना बाकी है।
मैं मानता हूं कि नीतीश जी के नीतीश जी के उनके साथ जाने से तेजस्वी का चेहरा निखरा, इसमें कोई शक नहीं है, निखरा है, एक निखार आया है। तो तेजस्वी लेकिन अब जो बात बोल रहे हैं, तेजस्वी अगर अपने पिताजी का नकल करेंगे तो कहीं के नहीं रहेंगे वो। तो ये जो बयान उन्होंने दिया खेला होगा खेला होबे, ये जो बोलेंगे तेजस्वी जी, तो उनका नुकसान है। मैं मानता हूँ कि तेजस्वी जी के लिए पूरा भविष्य पड़ा हुआ भी है और ढंग से विपक्ष में लोग निखरता है और सत्ता में लोग बिखरता है। तो अभी जो बिखराव हुआ है उस बिखराव में उनका निखराव निखार हो रहा है उसका, इसलिए ये गैर जिम्मेवार बयान न दिया करें।
क्या राम मंदिर का प्रभाव बिहार में उस तरह का नहीं था कि बीजेपी को नीतीश कुमार के साथ आना पड़ा?
देखिए, दो बातें बता दूं कि इधर राम मंदिर का प्रभाव इतना अद्भुत प्रभाव हुआ है आम जनमानस पे, और दूसरा बड़ा प्रभाव हुआ है कर्पूरी ठाकुर जी को भारत रत्न देने से।
उसके बावजूद नीतीश कुमार के साथ आना पड़ा बीजेपी को।
यही मैं कह रहा हूं, इन दोनों के बाद हम लोग की जो ताकत बढ़ी है, हम ये मानते हैं कि हमारे नेता हमारे नेता प्रयास कर रहे होंगे, लेकिन इन दोनों के होने के बाद से, ये दोनों मतलब घटना मैं नहीं कहूँ, ये परिघटना है कि इन दोनों के बाद से नीतीश जी का ही मन बदला।
सिंक्रोनाइज तो नहीं हो रहा है सर। जब बीजेपी को ये लग रहा है कि इतना प्रभाव है तो वो अकेले भी लड़ सकती थी।
ये बीजेपी का उदारता है, बीजेपी का विशाल हृदय है। आप देखें, गौर करेंगे आप, पिछली बार भी हमारी सरकार, हमारी संख्या इतनी थी कि हम बिना किसी एलाइज की सरकार बना सकते थे, लेकिन तभी हमने एलाइज को रखा हम लोगों ने।